तेईस मार्च 2022 को दोपहर 12 बजे से साढ़े बारह बजे के बीच एक दोपहिया वाहन M H thirty four A H two seven nine eight दोपहिया वाहन से टकरा गया, जिससे दोपहिया चालक गंभीर रूप से घायल हो गया और उसके बाएं पैर के तीन टुकड़े हो गए।
विस्तृत खबर यह थी कि चौपहिया क्रमांक M H thirty four A H two seven nine eight Armori से ब्रह्मपुरी की ओर जा रहा था और ब्रह्मपुरी से शस्त्रागार तक एक अज्ञात I S M दोपहिया वाहन से अपने रिश्तेदार की शादी के लिए अरसोड़ा आ रहा था। घटना ब्रह्मपुरी अरमोरी गंगालवाड़ी रोड के मोड़ के पास और मधुबन ढाबा के सामने नदी बेसिन पुल के पास हुई। ब्रह्मपुरी में वैनगंगा नदी से एक चार पहिया वाहन की आमने सामने टक्कर हो गई, जिससे दोपहिया वाहन चालक घायल हो गया और उसका बायां पैर घायल हो गया। घटना गंगालवाड़ी रोड पर मधुबन ढाबा के सामने हुई और इस आकस्मिक कार्रवाई का क्या हुआ, जनता ने ऐसा सवाल पूछना शुरू कर दिया है। आरमोरी ब्रह्मपुरी हाईवे पर हमेशा भीड़भाड़ रहती है और वाहन दुर्घटनाओं की संख्या में काफी वृद्धि हुई है। देखने वालों के मुताबिक चार पहिया वाहन दाईं ओर आया और दोपहिया को टक्कर मार दी। वहीं हादसे के बाद चार पहिया वाहन को अपने साथ ले गए। हालांकि इस घटना में एक 35 से 38 वर्षीय व्यक्ति के तीन पैर टूट गए, जिससे वह लकवाग्रस्त हो गया। चूंकि घटना ब्रह्मपुरी जिले की सीमा के भीतर हुई, इसलिए ब्रह्मपुरी पुलिस थाने के तहत कार्रवाई की गई। घटना के समय कुछ यात्रा कर रहे लोगों ने ब्रह्मपुरी थाने को सूचना दी। पुलिस वाहन के पहुंचने से पहले कुछ लोगों ने घायल व्यक्ति को निजी वाहन से इलाज के लिए ब्रह्मपुरी के एक निजी अस्पताल में भर्ती कराया। इसके बाद ब्रह्मपुरी थाने की ट्रैफिक पुलिस मौके पर पहुंची और पंचनामा चलाया। लेकिन इस घटना की सच्चाई क्या है, किस पर और किस पर कार्रवाई हुई, क्या किसी चौपहिया या दोपहिया वाहन धारक के खिलाफ मामला दर्ज किया गया है, यदि कोई अपराध दर्ज किया गया है तो उनके विरुद्ध किस धारा के तहत कार्रवाई की गई। ऐसे कई सवाल अब उठ खड़े हुए हैं और जिन लोगों ने पहली नजर में दुर्घटना देखी है उन्होंने अब इस पर आपत्ति जताई है। आरमोरी से BCN news के लिए हरेंद्र मडावी की रिपोर्ट।